नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है प्रीति चौधरी और UPSC CRACKER में आपका स्वागत है। दोस्तों, आज हम अमेजन नदी के बारे में पढ़ेंगे। हम पढ़ेंगे कि अमेजन नदी की कौन-कौन सी सहायक नदियां हैं, वो किस महाद्वीप में पड़ती है, किस कॉन्टिनेंट में पड़ती है अमेजन नदी और कहाँ से निकलती है। और उसकी सहायक नदियों को याद करने के लिए हम शॉर्ट ट्रिक भी बनाएंगे, शॉर्ट ट्रिक्स को लर्न करेंगे। तो दोस्तों, जैसा कि UPSC CRACKER के थ्रू जो वीडियोस अपडेट किए जाते हैं, तो हर वीडियो में UPSC की दो ट्रिक्स होती हैं। पहली ट्रिक तो उसके लिए होती है कि अगर हमें बिल्कुल कोई आइडिया ही नहीं है कि अमेजन नदी की कौन-कौन सी नदियां हो सकती हैं, तो जो सहायक नदियां हैं वो कौन-कौन सी हो सकती हैं, तो उनके नाम को अगर हमें कभी कोई आइडिया ही नहीं है तो उसको थोड़ा सा डिटेल में लर्न करने के लिए हम लगभग उसी के जैसे नाम की ट्रिक बनाते हैं। तो जो हमारी पहली ट्रिक होगी, और जब हमें नाम उसके पता लग जाएंगे, नाम का आइडिया लग जाएगा कि सहायक नदियों के नेम कौन-कौन से हैं, तो उसको लर्न करने के लिए, केवल रिमाइंड करने के लिए हम एक दूसरी शॉर्ट ट्रिक बनाते हैं जो बिल्कुल छोटी शॉर्ट ट्रिक होती है। पहली थोड़ी सी लॉन्ग और दूसरी बिल्कुल शॉर्ट ट्रिक होती है। तो दोस्तों शुरू करते हैं, देखते हैं कि अमेजन नदी कहाँ पर है और कहाँ से निकलती है। तो दोस्तों, अमेजन नदी दक्षिण अमेरिका महाद्वीप, साउथ अमेरिका कॉन्टिनेंट के सब सबसे बड़ी नदी है और ये सबसे बड़ा अपवाह तंत्र बनाती है ये नदी दक्षिण अमेरिका महाद्वीप में। दोस्तों, अपवाह तंत्र क्या होता है ये भी जान लेते हैं। वो नदी जो सबसे बड़ी है या कोई एक पर्टिकुलर नदी और उसकी सहायक नदियां जहां से शुरू होती हैं और एंड पॉइंट तक जहां तक बहती हैं, तो वो पूरा जितना एरिया कवर करती हैं उसको अपवाह तंत्र कहा जाता है। एक नदी और उसकी सहायक नदियां मिलकर जितना एरिया कवर करती हैं बहने में या जितने एरिया में बहती हैं उसको अपवाह तंत्र कहा जाता है। तो दक्षिण अमेरिका महाद्वीप का सबसे बड़ी सहायक न-, सबसे बड़ी नदी अमेजन नदी है और उसकी सहायक नदियां मिलकर सबसे बड़ा अपवाह तंत्र बनाती हैं। ठीक दोस्तों, उसके बाद हम देखते हैं कि अमेजन नदी कहाँ से निकलती है। तो अमेजन नदी निकलती है पेरू की पहाड़ियों से। पेरू एक देश है दक्षिण अमेरिका महाद्वीप में। पेरू एक कंट्री पड़ता है दक्षिण अमेरिका कॉन्टिनेंट में। देखते हैं कहाँ पर है वो। तो दोस्तों, जैसा कि हम मैप में देख रहे हैं, ये अमेजन नदी और उसकी सहायक नदियां बहुत सारी हमें दिखाई दे रही हैं। तो ये यहाँ पे ये है पेरू की पहाड़ियाँ, यहाँ इस जगह पड़ती हैं। तो यहाँ से अमेजन नदी निकल रही है और यहाँ से जाती हुई यहाँ पे ये मराजो द्वीप है, मराजो द्वीप, और मराजो द्वीप के उत्तर पूर्व में ये अमेजन नदी का मुहाना है यहाँ पर। और ये अमेजन नदी उत्तर अटलांटिक महासागर में गिर जाती है। इसको अटलांटिक महासागर बोला जाता है पूरे को, लेकिन क्योंकि ये उत्तरी गोलार्ध में आता है इतना आधा, इसलिए इसको उत्तरी अटलांटिक महासागर भी कहा जाता है।
तो दोस्तों जैसे हम मैप में देख रहे हैं यहाँ पे ये पेरू है, पेरू कंट्री, ये दक्षिण अमेरिका महाद्वीप है ये। तो यहाँ पे यह है पेरू कंट्री, पेरू कंट्री से ये अमेजन नदी निकल रही है। वैसे तो ये बहुत सारी नदियों से, सहायक नदियों से मिलकर बह रही है ये आगे तक, लेकिन मुख्यतः ये पेरू से निकल रही है, पेरू की पहाड़ियों से। तो दोस्तों ये हमें जैसे दिखाई दे रही है अमेजन नदी यहाँ से बहती हुई आगे जा रही है और ये अमेजन नदी का मुहाना है कहाँ पर, मराजो द्वीप के पास, मराजो द्वीप के उत्तर पूर्व में पड़ता है ये, और अटलांटिक महासागर में गिर जाती है नदी। मतलब पेरू की पहाड़ियों से शुरू होती है अमेजन नदी और इसका नदी का मुहाना कहाँ पर है अमेजन नदी का, उत्तरी अटलांटिक महासागर में, जो मराजो द्वीप के उत्तर पूर्व में पड़ता है। तो दोस्तों देखते हैं अमेजन नदी की सहायक नदियाँ कौन कौन सी हैं। बहुत इजीली आप देख सकते हैं, मैंने ये रेड पेन से सर्कल कर दिए हैं सारे। तो ये सबसे पहली है ये, अगर हम पश्चिम साइड से शुरू करते हैं तो सबसे पहली सहायक नदी है मारानॉन। मारानॉन नदी है जो सबसे पश्चिम में पड़ती है, अमेजन नदी की सहायक नदी। इसके बाद ये मैंने आउटलाइन किए हैं, ये है उकायाली, उकायाली सहायक नदी है। उसके बाद जुरुआ। दोस्तों आप अपने मैप का भी इस्तेमाल करें, बहुत ज़रूरी है। अगर हम UPSC की तैयारी कर रहे हैं तो मैप से पढ़ना बहुत ज़रूरी है। जो भी क्वेश्चन हम ज्योग्राफी में स्पेशली पढ़ रहे हैं उसको मैप में ज़रूर देखें। तो ये जुरुआ नदी है। इसके बाद में ये पुरुष, पुरुष नदी है और ये है मेडीरा, ये मेडीरा नदी है। दोस्तों मेडीरा नदी अमेजन नदी की सबसे बड़ी सहायक नदी है, इसको भी याद रखना है। ये क्वेश्चन एग्जाम में पूछ लिए जाते हैं इस तरह से, कभी-कभी मैचिंग के लिए आ जाते हैं और पूछ लिए जाते हैं कंपटीशन एग्जाम्स में कि सबसे बड़ी अमेजन नदी की सहायक नदी कौन सी है, तो उसमें टिक मार्क के लिए आ जाते हैं। और ये है रूजवेल्ट, ये है रूजवेल्ट सहायक नदी है ये भी। इसके बाद ये है टापाजोस, ये कौन सी नदी है, टापाजोस। इसके बाद ये है तेलीज पाइरेस, ये है तेलीज पाइरेस नदी। इसके बाद जिंगू नदी। दोस्तों ये सब अमेजन नदी के दक्षिण से बहने वाली नदियां हैं जो दक्षिण से उत्तर की ओर बहती हैं और अमेजन नदी में मिल जाती हैं। ये सारी अमेजन नदी की दक्षिण से बहने वाली सहायक नदियां हैं और दक्षिण से बह के उत्तर की ओर बहती हैं और अमेजन नदी में मिल जाती हैं। दोस्तों याद रखना ज़रूरी है क्योंकि एग्जाम में इस तरह से पूछ लिया जाता है टिक मार्क के लिए भी। आपको, आपको चार नाम दे दिए जाएंगे और उसमें से एक पूछ ली जाएगी कौन सी दक्षिण की ओर से बहने वाली सहायक नदी है जो अमेजन नदी में मिलती है, तो इस तरह से टिक मार्क भी आ जाते हैं। वो आगे भी मैंने अभी नोट्स में मेंशन किया है। इसके बाद ये है नेग्रो नदी ये उत्तर की तरफ से अमेजन नदी में मिल जाती है, उत्तर से दक्षिण की ओर इसका बहाव है। इसके अलावा ये है जापुरा नदी, तो जापुरा भी उत्तर से ही मानी जाती में मिल जाती है। हम अमेजन नदी के रेफरेंस में इनकी डायरेक्शंस को देख रहे हैं। जैसे ये अमेजन नदी यहाँ से यहाँ तक बह रही है, ये पूरी मतलब ये पश्चिम से पूर्व की तरफ बह रही है ये नदी पूरी। इसमें इससे दक्षिण में कौन कौन सी नदियाँ पड़ती हैं? मारानौन, उकायाली, जुरुआ, पुरोस, रूजवेल्ट, मेडीरा, टापाजोस, तेलीज पाइरेस, जिंगू, ये सब दक्षिण से उत्तर की ओर बहने वाली नदियां हैं। इसके अलावा अगर हम उत्तर से बात करें तो उत्तर से दक्षिण की ओर बहती हैं नेग्रो और जापुरा। दोस्तों नदियां तो और भी बहुत सारी मिल रही हैं इससे, लेकिन जो इम्पोर्टेंट नदियां हैं मैंने उन्हीं को यहाँ पे मेंशन किया है। दोस्तों जो अमेजन नदी का जो अफवाह तंत्र है, मतलब उसको बहने का जो डायरेक्शन है, जिस स्थान को ये घेरती है, जिस जिस जगह में बहती है, तो उसका जो डिज़ाइन है, उसकी जो शेप आती है वो पादवाकार आती है, मीन्स पैर के आकार की आती है। पैर के आकार की किस तरह आती है ये भी देख लेते हैं। जैसा कि हमें ये मैप में दिखाई दे रहा है, ये जैसे ये ये हमारा एड़ी वाला हिस्सा होता है और ये आगे पंजे वाला हिस्सा होता है, इस तरह से ये नदी बह रही है, इसलिए इसको पादवाकार इसका अफवाह तंत्र होता है, माना जाता है। अमेजन नदी का अफवाह तंत्र पादवाकार माना जाता है। इसके अलावा ये जो नेग्रो नदी यहाँ से आ रही है, उत्तर की ओर से बह रही है, और ये जा रही है अमेजन नदी, तो यहाँ पे पड़ता है मनोस शहर। नेग्रो नदी और अमेजन नदी जहाँ पर मिलते हैं वहाँ कौन सा शहर पड़ता है? ब्राजील का मनोस शहर पड़ता है। दोस्तों मेडीरा नदी इसकी सबसे बड़ी सहायक नदी है, काफ़ी पीछे से इसका जल आ रहा है, ये देखिए आप, काफ़ी सारी सहायक नदियाँ इसमें मिल जाती हैं आके, काफ़ी पीछे से इसका जल आ रहा है। तो मेडीरा नदी अमेजन नदी की सबसे बड़ी सहायक नदी है। तो दोस्तों सहायक नदियाँ कौन कौन सी हैं नोट्स में भी देख लेते हैं। मारानौन नदी, उकायाली नदी, जुरुआ नदी, पुरुष नदी, मेडीरा नदी, टापाजोस नदी, तेलीज पाइरेस नदी, जिंगू नदी, रूजवेल्ट नदी। ये नौ की नौ नदियां दक्षिण दिशा से अमेजन नदी में मिलती हैं, दक्षिण दिशा से बहती हैं उत्तर की ओर और अमेजन नदी में मिल जाती हैं। इसके बाद दसवीं नदी है जापुरा नदी, ये उत्तर पश्चिम दिशा से आती है, लेकिन इसको उत्तर ही माना जाएगा। अमेजन नदी के रेफरेंस में हम सारी नदियों की डायरेक्शन देख रहे हैं। उसके बाद में ग्यारहवीं नदी है नेग्रो नदी, ग्यारहवीं नदी है नेग्रो नदी। और हमने अभी पढ़ा था नेग्रो नदी और और अमेजन नदी जहाँ पर मिलती है वो कौन सा शहर पड़ता है ब्राजील का? वो है मनोस शहर, ब्राजील का मनोस शहर। और ये हमने अभी देख लिया है, मेडिरा नदी सबसे बड़ी सहायक नदी है अमेजन नदी की, और अमेजन नदी का अफवाह तंत्र पादवाकार है और मनोस शहर मिलता है। मनोस शहर में नेग्रो और अमेजन नदी मिलती हैं। दोस्तों एक एक चीज़ को बार बार रिपीट करके बोला जा रहा है ताकि आप बिल्कुल भूलें ना, कोशिश करें एक बार में ज़्यादा से ज़्यादा चीज़ को लर्न करने की।
लगभग एक बार में तीस से चालीस परसेंट तो हमें वैसे भी याद हो ही जाता है। कोशिश कीजिए कि पचास से साठ परसेंट हमें एक बार में कोई चीज़ याद हो जाए। ये UPSC के लिए हमारा कैचिंग पावर अच्छा होना बहुत ज़रूरी है। सो दोस्तों, हम ट्रिक देखते हैं। हमने दो ट्रिक बनाई है। पहली ट्रिक कौन सी है? पहली ट्रिक हमने बनाई है अमेजन नदी की सहायक नदियों के नेम याद रखने के लिए, जो लगभग उनके नेम से मिलती हुई है। अगर हमें बिल्कुल आइडिया नहीं है कि उनके नेम क्या क्या हो सकते हैं सहायक नदियों के, उसके लिए ट्रिक बहुत बढ़िया है, आप इसको लर्न कर सकते हैं। कैसे? मारो ना उतावली रूजवेल को। रूजवेल यहाँ पे एक लड़की है जो उतावली सी है, थोड़ी सी, इसका नेचर इस तरह का है। तो मारो ना उतावली रूजवेल को तेली पुरुष जरूर मदिरा के जोश में जिगनगर में जा गिरा होगा। तो जिग नगर है या नगर का नाम है एक, जिग नाम है यहाँ पर। और उतावली रूजवेल, रूजवेल एक लड़की का नाम है जो थोड़ी उतावली सी है, और जिग एक नगर का नाम है यहाँ पर। तो क्या है हमारी ट्रिक? मारो ना उतावली रूजवेल को तेली पुरुष जरूर मदिरा के जोश में जिगनगर में जा गिरा होगा। तो मारोना से मारा नॉन नदी, उतावली से उकायाली नदी, रूजवेल से रूजवेल्ट नदी, तेली से तेलीज पायरेस नदी, पुरुष से पुरुष नदी, जरूर से जुरुआ नदी, मदिरा से मेडीरा नदी, इसके बाद जोश से टाप टापा जोश नदी, जिग से जिंगू नदी, नगर से नेग्रो नदी, जागिरा से जापुरा नदी। एक बार और देख लेते हैं। मारो ना उतावली रूजवेल को तेली पुरुष जरूर मदिरा के जोश में जिगनगर में जागिरा होगा। तो मारोना से मारा नॉन, उतावली से उकायाली, रूजवेल रूजवेल्ट नदी, तेली से तेलीज पायरेस नदी, पुरुष से पुरुष से पुरुष नदी, जरूर से जुरुआ नदी, मदिरा मेडीरा नदी, जोश से टापा जोश नदी, जिग से जिंगू नदी, नगर से नेग्रो नदी, जागरा से जापुरा नदी। तो दोस्तों ये थोड़ा नाम से सिमिलर इस तरह की ट्रिक बनाई गई है ताकि नाम को याद रखने में आपको हेल्प मिले। इसके बाद जब हमें नाम याद हो जाते हैं तो हम सेकंड ट्रिक का यूज़ करेंगे और उससे हम नेम को रिमाइंड करने में काफ़ी हेल्प मिलेगी। तो सेकंड ट्रिक क्या है वो हम देखते हैं। तो नाम याद करने के लिए हम ट्रिक पढ़ चुके हैं और दूसरी हम नाम याद रखने के लिए ट्रिक पढ़ेंगे। तो दूसरी ट्रिक हमारी क्या है, बहुत ईजी है। जूम रूट मैप ने तेज उजियाला किया। होता उजाला है लेकिन उजियाला हमने वर्ड यहाँ पे यूज़ किया है। जूम, जो जूम रूट मैप होता है हमारे मोबाइल में, उसको जूम करके हम देखते हैं ना, वहाँ से हम याद रख सकते हैं, उससे हम तेज़ी से किसी भी स्थान पर पहुँच जाते हैं। तो जूम रूट मैप ने तेज उजियाला किया। तो जू से जूरा नदी, जुरुआ नदी, जू से जुरुआ नदी, मा से मारानान नदी, मा से मारानान नदी, रू से रूजवेल्ट नदी, टा से टापाजोस नदी, मैं से मेडीरा नदी, पा से पुरुष नदी, ने से नेग्रो नदी, ते से तेलीस पायरेस नदी और जा से जापुरा नदी, ऊ से उकायाली नदी और जी से जिंगू नदी। दोस्तों कौन कौन सी है फिर से ट्रिक देखते हैं। जूम होता है, जूम रूट मैप ने तेज उजियाला किया, तो जू से जुरुआ नदी, मा से मारानौन नदी, रू से रूजवेल्ट नदी, टा से टापाजोस नदी, मे से मेडीरा नदी, पा से पुरुष नदी, ने से नेग्रो नदी, ते से तेलीस पायरेस नदी, तेलीस पायरेस नदी, जा से जापुरा नदी, ऊ से उकायाली नदी और जी से जिंगू नदी। दोस्तों आई होप आपको ट्रिक्स पसंद आई होंगी और ज़रूरी है नेम्स को लर्न करना। अगर एग्ज़ाम क्रैक करना है तो रिवीजन बार बार करना होता है, चीज़ों को ज़्यादा से ज़्यादा पढ़ना होता है। तो दोस्तों अगर हम हर रोज़ रोज़ नई दस चीज़ें पढ़ते हैं उससे ज़्यादा बेटर होता है कि चार नई चीज़ें पढ़ो और दस पुरानी चीज़ों का रिवीजन करो, तो हमें ज़्यादा से ज़्यादा याद रहता है। तो दोस्तों रिवीजन करते रहिए और अगर हमारी ट्रिक आपको पसंद आई है तो वीडियो को लाइक कीजिए और अगर अभी तक आपने चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो वीडियो के नीचे एक रेड बटन आ रहा है, आप उस पर क्लिक करेंगे तो चैनल सब्सक्राइब हो जाएगा। इससे जितने भी नई ट्रिक्स या जो भी इम्पोर्टेंट क्वेश्चंस की सीरीज़ UPSC CRACKER के थ्रू चैनल पर अपडेट की जाती है तो आपके एग्ज़ाम को क्रैक करने में बहुत आपकी हेल्प मिलेगी। वो क्वेश्चंस की सीरीज़ इस तरह होती है कि जो lecture आप पढ़ते हैं तो उससे आपको lecture का आइडिया तो हो जाता है, चीज़ों का आइडिया तो हो जाता है, लेकिन आपको बिल्कुल ये आइडिया नहीं होता कि ये क्वेश्चंस एग्जाम में किस तरह से पूछे जाएंगे। सो दोस्तों क्वेश्चन किस तरह से एग्जाम में पूछे जाते हैं और एग्जाम में आए हुए भी हैं और जिनके चांसेस एग्जाम में आने के भी हैं, तो इस तरह के क्वेश्चंस की सीरीज़ UPSC CRACKER के थ्रू हर रोज़ अपडेट की जाती है। तो अगर आप चैनल सब्सक्राइब कर लेंगे तो आपको डेली एक नई सीरीज़ उससे मिल सकेगी। सो दोस्तों ज़्यादा से ज़्यादा रिवीजन करते रहिए। जय हिंद, वंदे मातरम।